Australia की बात करें तो स्टूडेंट्स का बहुत ही मन और रुझान रहता है कि हम Australia ही जाएं आगे की पढ़ाई के लिए या फ्यूचर की आगे और सेटलमेंट के लिए। तो फिर जहां एक तरफ Australia स्टूडेंट्स को बहुत स्ट्रिक्ट नज़र आता है, तो दूसरी तरफ आज हम एक ऐसे प्रोग्राम के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जहां पर 18 साल से लेकर 18 साल से लेकर 30 साल तक जो है स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है। ये प्रोग्राम क्या है, कैसे अप्लाई किया जा सकता है, क्या-क्या फ़ायदे आपको मिलेंगे, कितनी ड्यूरेशन का ये प्रोग्राम है, आप सभी के मन में ये सवाल भी ज़रूर होंगे कि क्या इस प्रोग्राम में नया है। तो ये पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे आज के इस वीडियो के जरिए। स्वागत है आप सभी का, मैं हूं हरजोत कौर। डिटेल में ये पूरी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे नेविगेटर्स ओवरसीज से visa expert Mrs Veena Goyal ma'am हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम, नमस्कार।
नमस्कार जी।
तो मैम ज़रूर बताइए, पहले तो हम सभी जानते हैं स्टूडेंट्स के मन में थोड़ा डर, हालांकि आज के टाइम में अच्छा सक्सेस रेट Study visa में आ रहा है, लेकिन आज जिस प्रोग्राम के बारे में हम बात करने जा रहे हैं ये कौन सा प्रोग्राम है और कौन-कौन से स्टूडेंट्स इस प्रोग्राम का फायदा ले सकते हैं और कब तक अप्लाई किया जा सकता है?
हरजोत, ये जो है Working Holiday Maker visa है, जो Australia इंडिया की ट्रेड इकोनॉमी टाई अप है, उनके थ्रू ये इंडियंस को 1000 कैंडिडेट्स का कोटा मिला है इस प्रोग्राम में अप्लाई करने के लिए। ये क्या है और क्यों बच्चा जाना चाहता है? जो भी बच्चे शौकीन हैं एक्स फॉरेन एक्सपोजर लेने के लिए और उनके पास उतना बड़ा बजट नहीं है कि वो Study visa के लिए लाखों रुपए खर्च करें, लिमिटेड बजट है, ढाई तीन चार लाख रुपए हैं और उनका एक सपना है, ड्रीम है बाहर जाने का। हर बच्चा जो है, मैं तो कहती हूँ बाहर जाना चाहिए, अपनी खुली आंखों से संसार को देखो। अब इसमें इन्होंने क्या फैसिलिटी दी है? फर्स्ट आपका जो पॉइंट है जो आपकी एलिजिबिलिटी बनाता है वो 18 से 30 साल के अंदर आपकी एज होनी चाहिए। इसमें हमें कोई आइल्ट्स नहीं चाहिए, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। अगर आपकी ये दो चीज़ें हैं तो आपको ये एलिजिबल करता है Australia Working Holiday Maker visa में अप्लाई करने के लिए। अप्लाई करने की फ़ीस कितनी है? जस्ट ट्वेंटी फाइव डॉलर। मेरे ख्याल इंडिया के पंद्रह सौ रुपये बनते नहीं हैं एग्जैक्टली। आप पच्चीस डॉलर में ये आप अपना visa अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि सीट्स लिमिटेड है, एक हज़ार है तो नेचुरल है, बैलेट सिस्टम तो होगा, तो एक किस्म से ड्रॉ निकलेगा। अब इसमें यहाँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जो बच्चा ज़्यादा पढ़ा हुआ है, बीटेक की हुई है या वर्क एक्सपीरियंस है, उसको प्रायोरिटी मिलेगी, और जो बच्चे ने प्लस टू की है या कोई आईटीआई का डिप्लोमा किया है उसको कम प्रायोरिटी मिलेगी, क्योंकि बैलेट सिस्टम है।
आपने जितनी एप्लीकेशन आई एक पूल में डाल दी, पूल से बैलेट में वो नाम निकल रहे हैं। हाँ, जिस बच्चे की किस्मत है उसका निकल जाएगा। अब जब निकल जाएगा फिर visa प्रोसेसिंग होएगी, तो वो डेढ़ महीने के आसपास का टाइम होगा। लेकिन सबसे पहले जो है बैलेट सिस्टम है और मेरे ख्याल कुछ ही घंटे चलेगा। रीज़न बीइंग कि खाली वन थाउजेंड उनकी लिमिट है, तो जैसे ही वन थाउजेंड का ख़त्म होगा तो साथ के साथ बंद हो जाएगा। इसलिए जो भी स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ आप इमीडिएट अप्लाई कर लो, आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं है। जैसे ही स्टार्ट होगा तो साथ के साथ ये क्लोज भी हो जाएगा।
जी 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 बिल्कुल। तो स्टूडेंट ज़रूर समझ चुके हैं कि कितना इंटरेस्टिंग ये प्रोग्राम रहने वाला है। और इसमें मैम इसके इसकी पढ़ाई के बारे में, जैसे कि वहाँ का स्टूडेंट Australia को और ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे, वहाँ के कल्चर को, वहाँ के एटमॉस्फेयर को, और इसके बाद आखिर फिर क्या होता है, स्टडी, कोई एग्ज़ाम होता है आगे?
हाँ बिल्कुल, मैं वो पॉइंट भूल गई आपको बताना कि ये visa लेके स्टूडेंट वहाँ क्या करेगा या कैंडिडेट वहाँ क्या करेगा।
जी जी जी
वन ईयर का visa होगा, इसमें उसका Australia को देखने का एक मौका मिलता है।
जी।
वो जाके जो है पूरा ओवरऑल घूम सकता है, उसके बाद वो वहाँ पे काम कर सकता है। रिस्ट्रिक्शंस होती हैं कि आप इतना काम कर सकते हो, इतना पढ़ सकते हो, क्योंकि बेसिकली Working Holiday है, मीन्स आप छुट्टियाँ मनाओ और अपनी हॉलीडेज़ इंजॉय करो। तो छुट्टियाँ मना रहे हो, वर्किंग है तो काम कर रहे हो। काम कैसे, काम क्यों करोगे? क्योंकि आपने जो एक साल रहना है वो उसके लिए एक, उनकी कैलकुलेशन होती है कि एक, इस एक साल का खर्चा आपको, आप कमा पाएँ। आपने अगर कोई छोटा मोटा कोर्स लेके पढ़ाई करनी है आप वो भी कर सकते हो। मीन्स अपने खुली आंखों से आप Australia का पूरा जो है एनवायरनमेंट देखो, लोगों से मिलो, इंटरेक्शंस करो, फ्रेंड्स बनाओ, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अगर आपको अच्छी मिलती हैं आने के बाद, अगर आप अप्लाई करना चाहते हो या अगर आपने Australia देख लिया आने के बाद कोई स्टूडेंट visa में अप्लाई करना चाहते हो, वो आपकी इच्छा है। लेकिन ये visa आपको अपॉर्चुनिटी दे, दे रहा है Australia को देखने का और वहाँ काम कर सकते हो लिमिटेड आवर्स, जिससे आप अपना खर्चा निकाल लो। और फिर आप अगर कोई छोटा कोर्स करना चाहते हो जो आपकी स्किल्स एनहांस करे उसके लिए। अब आपको भी पता है कि जो यूरोपियंस होते हैं या जो फॉरेनर्स हैं, तो ये लोग अपना एक बैग उठाते हैं और घूमने चले जाते हैं दुनिया देखने। सेम उसी कॉन्सेप्ट पे ये visa, visa है। आप भी अपना बैग उठाओ और तैयारी करो Australia जाने।
जी बिल्कुल। तो बड़ा ही प्रैक्टिकल और इंटरेस्टिंग हम इसे इस प्रोग्राम को बोल सकते हैं। स्टूडेंट जो है घूमते फिरते अपनी पढ़ाई कर सकता है, काम कर सकता है और बहुत कुछ नया जान सकता है Australia के बारे में। तो स्टूडेंट्स के मन में कोई और सवाल हो तो ज़रूर जो लगातार नंबर डिस्प्ले है नेविगेटर्स ओवरसीज़ का, इस पर कॉल कीजिए, पूरी जानकारी लीजिए, या फिर नेविगेटर्स ओवरसीज़ के चंडीगढ़ ऑफिस भी आप पहुंच सकते हैं। लेकिन बता दें तो दिन इसमें कुछ ही बाकी हैं, तो आप ज़रूर जल्दी से जल्दी अप्लाई कीजिए। हो सकता है आपका लक आपका साथ दे और आपका ही जो है नंबर लग जाए। तो मैम आपका बहुत बहुत thanks इस नए प्रोग्राम के बारे में आपने स्टूडेंट्स को अवेयर किया, गाइड किया, पूरी जानकारी दी है। तो हम मैं ज़रूर स्टूडेंट्स से ये भी कहना चाहूँगी कि अगर आपके कोई और भी सवाल हो आप कमेंट सेक्शन के ज़रिए भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आगे भी हम स्टूडेंट्स के लिए इसी तरह से और नई नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you.